हेलो फ्रेंड्स, इस टॉपिक में आप जानेंगे कि अगर जमीन विवादित है तो बिना न्यायालय के आदेश के कब्जा नहीं मिल सकता है, क्या कहता है इस पर कानून, और जो भी आपके ऐसे जमीन संबंधी विवादित मैटर्स हैं उनको सॉर्ट आउट करने में मैं आपकी मदद करूंगा, कुछ ऑर्डर्स भी दिखाऊंगा, ठीक है। और आपका अगर मान लीजिए विवाद है तो मैं आपको कानून भी बताऊंगा कि आप जो भी मान लीजिए प्रशासन वगैरह जो भी हैं उनसे आप कैसे मदद लें, ठीक है। दूसरा, अगर ऐसी जमीन पे आपने रजिस्ट्री भी करवा ली है तो रजिस्ट्री के बाद भी कब्जा नहीं मिलेगा विवादित जमीन पर। मैं ये किस बेसिस पे कह रहा हूं, दोनों का मैं विद प्रूफ बताऊंगा कि देखिए क्या है, हमारे चैनल पर जो भी दिया जाता है वो विद प्रूफ के दिया जाता है, पीडीएफ की, ठीक है ना। तो चलिए दोनों चीजें बताऊंगा। तो जमीन के आपके अगर मान लीजिए किसी भी टाइप का विवाद है, या मान लीजिए विवाद होने वाला है, या मान लीजिए आपकी जमीन पे कब्जा किया है, कब्जा हटवाना है, या मान लीजिए आप रजिस्ट्री करवाने वाले हैं, तो ये वीडियो बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है आपके लिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले एक चीज़ और, अगर आप बेहतर लीगल एडवाइस, कानूनी सलाह लेना चाहते हैं किसी भी मैटर पे, या आप कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं उसका डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरिफिकेशन वगैरह करवाना है, जमीन विवादित वगैरह तो नहीं है, तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साथियों। सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट पर कि मैं ये कैसे कह सकता हूं कि विवादित जमीन पर बिना न्यायालय के आदेश के आपको कब्जा नहीं मिलेगा। आपसे मतलब कोई भी अमुक व्यक्ति, ठीक है। अब उसके बारे में समझने की कोशिश करिए। देखिए अभी पीडीएफ पे ध्यान मत दीजिए, अभी जो मैं कह रहा हूं उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए साथियों कोई एक्स प्रॉपर्टी है, ठीक है, मान लीजिए क्या है उस पर कई सह खातेदारक हैं, आपको अभी कब्जा नहीं मिला है, ठीक है, और आप आके जबरन मुझे हटा रहे हैं, तो देखिए मैंने आज तो कब्जा किया नहीं है जो आप हमें हटा रहे हैं, ठीक है। तुरंत कब्जा हटवाना है, अगर मान लीजिए कोई एक्स प्रॉपर्टी है आपकी और उस पर कोई बंदा जबरदस्ती कब्जा कर रहा है, ठीक है ना, तुरंत कब्जा हटवाना है तो वहां पर आप सीआरपीसी 145 वर्तमान धारा 164 के प्रति कार्रवाई कर सकते हैं, वो कब्जा रुक जाएगा उसका, ठीक है। कोर्ट वगैरह मत भागो इतनी जल्दी आप, ठीक है। रेगुलर सूट में चले गए तो दिक्कत हो जाएगी, समरी प्रोसेस में आ जाइए आप, ठीक है ना। पहली चीज तो ये बताई, ठीक है। अब जैसे देखिए अगर कोई तुरंत कब्जा कर रहा है तो उसके लिए तो मैंने बता दिया रिलीफ। अब मान लीजिए एक्स प्रॉपर्टी है, मैं उस पर कब्जा किए हूं, अब मैं कब्जा किए हूं, मान लीजिए उस पर कुछ मेरा तो होगा इसीलिए तो मैं कब्जा की, हो सकता है उसमें मैं सह खातेदार रखूं, ठीक है। अब आप वहां पे विवाद कर रहे हो, ठीक है, और कोर्ट में केस चल रहा है, तो वहां पे आपको विवाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए क्या होता है कि जैसे मान लीजिए एक्स प्रॉपर्टी है, उस पर मेरा कब्जा है पांच साल से और आपने टाइटल सूट फाइल कर रखा है, ठीक है, तो आपको विवाद नहीं करना चाहिए क्योंकि पहले से पांच साल से मेरा कब्जा है। अब आप किसी अधिकारी के पास जाएंगे, पुलिस अधिकारी के पास जाएंगे, तो वो भी कहेगा कि भाई ऐसा कर, हम मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ, ये सिविल मैटर है, कोर्ट में जाइए आप इसको। जब पुलिस ने मना कर दिया तो आप कौन होते हो उसका कब्जा हटवाने वाले जबरन? इससे लड़ाई बढ़ेगी, विवाद बढ़ेगा, कोई जनहानि भी हो सकती है, कोई संज्ञेय अपराध हो सकता है। अब मैं किस बेसिस पे कह रहा हूं वो आप देख लीजिए। मैं इसलिए कह रहा हूं कि देखिए अगर मान लीजिए आपको लगता है ये मेरी ज़मीन पे कब्जा किए काफ़ी समय से मेरे खेत की सीमा यहाँ है, तो धारा 24 में मेड़बंदी करवा लीजिए आप। अगर आपको लग जाए ये 5 साल से कब्जा किए तो धारा 134 बेदखली के लिए बात लाइए। अगर आपको लगता है कि भाई हमें संपत्ति से अलग कर दिया गया है तो धारा 6 में वाद लाइए। यहाँ पे धारा 6 देख सकते हैं, स्थावर संपत्ति से बेकब्जा किए गए व्यक्ति द्वारा वाद। अब भाई मुझे एक बात बताइए, ये सेक्शन इतने बनाए गए हैं, उन सेक्शन में आप जा नहीं जाओगे, आप बलपूर्वक कब्जा हटाओगे तो फिर भाई कोर्ट कचहरी ये क्यों है भाई, ये तो बंद हो जाएंगे, ठीक है ना। ये इसीलिए तो कहिए कि भाई विवाद मत करो, कोर्ट कचहरी से अपना फैसला करवाओ। तो आपका ये क्वेश्चन नहीं हो सकता है कि सर ऐसे तो कोई हमारी जबरन प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लेगा और हमसे कह देगा कोर्ट चले जाओ। नहीं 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 नहीं, ये नहीं। अगर जबरन कब्जा करेगा तो उसके लिए है, मैंने बताया 145, 165 है उसके लिए, 164, ठीक है, और पुलिस भी है और कई क्रिमिनल धाराएं भी उसको लगेंगी, ठीक है ना, उसके लिए है ऑलरेडी। अब एक चीज और कि रजिस्ट्री के बाद भी कब्जा नहीं मिलेगा, ये मैं किस बेसिस पे कह रहा हूं वो आप जान लीजिए, मैं आपको प्रूफ भी दूंगा। इससे पहले साथियों एक चीज और, अगर आप लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं बार बार इसलिए कहता हूं क्योंकि कई लोग जो है कमेंट में नंबर मांगते हैं, ठीक है, तो सही तरह देखिए मैं क्या बोल रहा हूं। और देखिए, अगर आप जूनियर एडवोकेट हैं, आप बेहतर जानकारी लेना चाहते हैं स्पेशल प्रीमियम वीडियो के साथ, तो आप इस चैनल को अभी ज्वाइन कर लीजिए ओनली 59 रुपए में, ठीक है। काफ़ी हजारों लोग ज्वाइन कर चुके हैं। तो ज्वाइन करने से आपको फायदा क्या होगा, स्पेशल वीडियो में आपको सब कुछ आदेश विद पीडीएफ के मिलेंगे। ये आदेश अधूरे अधूरे रहते हैं, रिसर्च करके जानकारी उस पर दी जाती है, ठीक है। आदेश हैं, कमेंट्स के रिप्लाई मिल जाएंगे आपको, संडे लाइव चैट है, तो काफ़ी कुछ अहम मिल जाएगा ओनली 59 रुपीज़ में, ठीक है। तो आप अभी जाके ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको सूटेबल लगे तो। अब देखिए मैं क्या कह रहा हूँ कि रजिस्ट्री के बाद भी कब्जा नहीं मिलेगा, बहुत बड़ी बात कह दी आपने। मैं जो बात कहता हूं उस पर रिसर्च करिए और जो कहता हूं उसका प्रूफ भी है। अब यहाँ पे ये नीचे देखिए क्या कह रहा है, ये प्रॉपर्टी ट्रांसफर एक्ट है, ये क्या कह रहा है, ठीक है। एक चीज़ और, अगर मान लीजिए ना आदेशों की आप पीडीएफ लेना चाहते हो तो पीडीएफ ले सकते हैं मुझसे, ठीक है। एक क्रेता अपने विक्रेता से बेहतर स्वामित्व तो नहीं रख सकता। एक सह अंशधारी अविभक्त अंश विक्रय की विषय वस्तु हो सकता है, किंतु देखिए स्पष्ट है, किंतु क्रेता को कब्जा तब तक नहीं दिया जा सकता जब तक कि संपत्ति का विभाजन, सीमांकन सौंदर्यपूर्ण तरीके से, यानी कि भाई आराम से, शांति से या आपसी व्यवस्था से, मान लीजिए हम लोग बैठ गए सब व्यवस्था से अपना कर लिया, या न्यायालय की डिक्री के द्वारा न हो जाए। ये किन ये किन पर लागू होता है? देखिए जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने रजिस्ट्री करा ली, ठीक है, जैसे मान लीजिए हम और आप हैं, हमारा और आपका विवाद चल रहा है, ठीक है, सही खातेदार को लेकर किसी भी मान लीजिए मेरा कब्जा नहीं है, मैंने किसी व्यक्ति को रजिस्ट्री करवा दी, अब वो व्यक्ति दबंग है, अब वो पहुंच गया मान लीजिए दस बारह लड़के लेके, गन लेके पहुंच गया आपके पास कि कब्जा खाली करो, तो ये कानून दिखाइए आप प्रशासन को, ठीक है। और देखिए ये राइट्स नहीं है उसके पास, क्योंकि भाई उसका कब्जा तो था नहीं, अब क्रेता बताए कि हमारा कब्जा कहाँ था वो बता नहीं पाएगा, तो उसकी उसी के लिए कहा है कि भाई ये दोनों जो पार्टियां हैं वो आपस में विवाद ना करें, तो इसलिए जो है क्या कहा गया है कि भाई आप जाइए, आप विभाजन करवा लीजिए 116 अगर सही खातेदारक हैं। आप विभाजन नहीं करवाना चाहते तो माफ करवा लीजिए लेखपाल कानून को वगैरह, एसडीएम वगैरह, भाई पूरा प्रशासन लाखों रुपए दो देते हैं, वो नाप करा लीजिए किसका कहाँ पे है, या अपना सौदरपूर्ण तरीके से अपनी पंचायत कर लीजिए, और या आप डिक्री कोई न्यायालय के लिए आइए, ठीक है। अब देखिए मैं इसलिए बता रहा हूँ ये लोग कर क्या रहे हैं, फिर मैं आपको बता दूं, हमारा आपका विवाद है, ठीक है, आपका कब्जा नहीं है, मान लीजिए मौके पर ज़मीन कम है, ठीक है, आपका ही कब्जा आपके ही आपके लिए हो पा रही है, आप अपना कब्जा किए रहे, हमारा कब्जा है नहीं। मैंने क्या किया, मैंने किसी बाहुबली को, एमएलए को बेच दी, ठीक है, जो कि गुंडा टाइप का है, मैंने उससे बेच दी। मान लीजिए कोई एक्स एमएलए या मान लीजिए कोई अन्य कोई व्यक्ति है, ठीक है, बेच दी, या मान लीजिए अन्य किसी दबंग को बेच दी। अब वो लोग क्या करते हैं, दबंगई से कब्जा खाली करवाने लगते हैं बेचारे, वो कोर्ट कचहरी वो नहीं जाते, वो दबंगई से कब्जा करने लगते हैं, कहते हैं कि तुम जाइए। तो उसके लिए मैं बता दूं, उसके लिए काफ़ी ऑप्शन है आपके लिए उस दबंग को सही करने के लिए, ठीक है। तो आप ये दिखाइए प्रशासन को कि देखिए सर ये क्या प्रोविज़न किया गया है। अब आप देखिए उसका कब्जा था तो नहीं, ऐसे कब्जा करना इलीगल है ना, जब ऐसे ही कब्जा करोगे तो धारा चौबीस, एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंसठ, एक सौ पैंतालीस, ठीक है, और ये एक सौ चवालीस धारा छः पाँच ने का होगा क्या भाई, जब ऐसे ही कब्जा होना लगेगा, ठीक है ना। तो उस व्यक्ति को कोर्ट जाना चाहिए, या मान लीजिए एसडीएम से इन्फॉर्मेशन करना चाहिए, नापतौल करवाइए, नापतौल में अगर उसका ज़्यादा है तो उसे हटाना पड़ेगा भाई, बंटवारा करवा लीजिए, सीमांकन करवा लीजिए, कोई डिक्री ले आइए, तो ऐसे कब्जा कीजिए भाई, रजिस्ट्री करवा के ऐसे कब्जा मत कीजिए कहीं भी आप घुस रहे हो। अगर ऐसा किया आपने तो भूमाफिया भी आपको लगेगी, और एक बार भूमाफिया गैंगस्टर लग गई आप बर्बाद हो जाओगे, संपत्ति कुर्क हो जाएगी आपकी सारी संपत्ति, ठीक है ना। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, और किसी भी मैटर पे अगर आपको बेहतर लीगल एडवाइस लेनी है तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं आप। अगर आप जूनियर वकील हैं तो आपको ज़रूरत पड़ेगी आदेशों की, नए नए कानूनों की, कैसे मैटर सॉर्ट आउट करें कौन सा, ठीक है। या आप आम व्यक्ति हैं तो भी इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, ओनली फिफ्टी नाइन रुपया लग रहा है आपसे, ठीक है, क्योंकि भाई हम काफ़ी रिसर्च करते हैं तो रिसर्च वाली जानकारी ऐसे फ्री में तो बांटते नहीं फिरेंगे, ठीक है।